Hello everyone, welcome to our channel. Guys यहां पर हम बात करेंगे Maulana Azad National Institute of Technology, Maulana Azad National Institute of Technology के रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले जो आपका पोस्ट रखा गया है यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, advertisement recruitment for the various non teaching post. पहला क्या है, Non-Teaching Staff के रिक्रूटमेंट, Non-Teaching Staff ध्यान रखिएगा, Non-Teaching Staff का रिक्रूटमेंट NIT Bhopal, NIT Bhopal में है। और यहां पर अगर हम बात करें तो पहला पोस्ट है टेक्निकल असिस्टेंट का। Technical assistant total number of post रखा गया है 22, ध्यान रखिएगा टोटल नंबर ऑफ पोस्ट रखा गया है 22। पे स्केल रहेगा आपका तिरानवे सौ से चौंतीस हजार आठ सौ, तिरानवे सौ से चौंतीस हजार आठ सौ का। और इसके अलावा बयालीस सौ का ग्रेड पे ऐड होगा, बयालीस सौ का ग्रेड पे होगा। अपर एज लिमिट थर्टी इयर्स, ध्यान रखेंगे thirty years upper age limit, relaxation government के नॉर्म्स के according S C S T and OBC candidate को दिया जाएगा। साथ ही साथ educational qualification first class BE BTech या एमसीए होना चाहिए, ध्यान रखेंगे फर्स्ट क्लास बीई बीटेक या एमसीए होना चाहिए, या फिर first class diploma in engineering relevant field में, या फिर first class bachelor degree science, या फिर master degree in science. Technical assistant में अलग अलग पोस्ट रहेंगे अलग अलग डिपार्टमेंट के, तो इन सभी के लिए अगर कोई फ्रेशर यहां पर डिप्लोमा है, ग्रेजुएट है या फिर मास्टर किया हुआ है, सभी को यहां पे चांस मिलेगा। दूसरे पोस्ट के बारे में हम बात करें तो दूसरा पोस्ट जो है आपका टेक्नीशियन का है। दूसरा जो पोस्ट है यहां पर आपका टेक्नीशियन का है, ध्यान रखिएगा टेक्नीशियन का पोस्ट है दूसरा पोस्ट, जिसमें टोटल पोस्ट रखे गए हैं छब्बीस। छब्बीस के साथ साथ अगर हम बात करें तो इनका पे स्केल रहेगा बावन सौ से बीस हजार दो सौ का, बीस हजार दो सौ का, और ग्रेड पे रहेगा यहां पर आपका दो हजार का, ध्यान रखिएगा दो हजार का ग्रेड पे रहेगा। इसमें अगर हम बात करें अपर एज लिमिट रखी गई है 27 इयर्स, रिलैक्सेशन गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग दिया जाएगा। इसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ, ध्यान रखिएगा ट्वेल्थ होना चाहिए साइंस के साथ, ट्वेल्थ होना चाहिए साइंस के साथ, क्लियर है। या फिर ऐसा कोई भी स्टूडेंट जो 60% मार्क्स टेंथ ट्वेल्थ के साथ किया है वो भी एलिजिबल है, और कोई भी ट्वेल्थ अगर किया हुआ है तो मिनिमम आपका 50% मार्क्स के साथ, 50% मार्क्स के साथ आईटीआई होना जरूरी है, ध्यान रखिएगा आईटीआई होना जरूरी है। या फिर कोई ऐसा स्टूडेंट जिसने डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग किया है, थ्री इयर्स का पॉलिटेक्निक, ध्यान रखिएगा थ्री इयर्स का पॉलिटेक्निक किया है वो भी एलिजिबल है इस पोस्ट के लिए, क्लियर रहेगा। थ्री इयर्स के पॉलिटेक्निक वाले कैंडिडेट भी यहाँ पे एलिजिबल होंगे। और इन सभी के लिए पे स्केल बता दिया मैंने, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 26 रखा गया है। तो अगर हम बात करें आपसे तो टेक्निकल असिस्टेंट के लिए 22 पोस्ट, टेक्नीशियन की बात करें तो टोटल 26 पोस्ट, और नेक्स्ट पोस्ट आता है फार्मासिस्ट के लिए। नेक्स्ट पोस्ट आता है फार्मासिस्ट के लिए, यहां पर जो पोस्ट रखा गया है वो एक पोस्ट रखा गया है। It means अगर आप यहां पे देखेंगे तो टोटल जो है यहाँ पे आपका 49 पोस्ट रखा गया है, ठीक है। टोटल यहां पर आपका 49 पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है।
Maulana Azad National Institute of Technology Bhopal के द्वारा, जो कि Non-Teaching Staff का है। अगर हम फार्मासिस्ट के बारे में बात करें तो फार्मासिस्ट का भी पे स्केल रहेगा। फार्मासिस्ट के बारे में बात करें तो फार्मासिस्ट के लिए पे स्केल बावन सौ से बीस हजार दो सौ, ग्रेड पे दो हजार का रहेगा। अपर एज लिमिट अगेन यहाँ पे 27 इयर्स रखा गया है। रिक्वायरमेंट क्या है, टेन प्लस टू साइंस से होना चाहिए और साथ ही साथ आपका यहाँ पे टू इयर्स का डी फार्मा रिक्वायर्ड है, ठीक है। या कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसने बी फार्मा किया है वो भी एलिजिबल है, अप्लाई कर सकता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ध्यान रखेंगे लास्ट डेट, एप्लीकेशन सबमिशन का लास्ट डेट जो है वो रखा गया है आपका फोर्थ ऑफ जनवरी। ध्यान रखिएगा फोर्थ जनवरी इसका एप्लीकेशन का लास्ट डेट रखा गया है, फोर्थ जनवरी 2023, फोर्थ जनवरी 2023 इसका लास्ट डेट रखा गया है। और साथ ही साथ ध्यान रखेंगे अलग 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 area, for example Jammu Kashmir, north east region, Andaman Nicobar, Lakshadweep और पौंडीचेरी, इस क्षेत्र के लिए लास्ट डेट रखा गया है इलेवेंथ जनवरी। क्लियर रहेगा, इलेवेंथ जनवरी। अप्लाई कैसे करेंगे? अप्लाई करने के लिए आपको W W dot W W dot M N I T, ध्यान रखेंगे Maulana Azad M A N I T Bhopal dot N I C dot in पर अप्लाई करेंगे बिफोर फोर्थ जनवरी 2023। जिनके पास भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसके क्राइटेरिया से मैच कर रहा है बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट डेट का वेट आप नहीं करेंगे। क्लियर है, लास्ट डेट का आप वेट नहीं करेंगे, अप्लाई सबसे पहले करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन को विजिट कीजिए और ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के खुद को रजिस्टर कीजिए। क्लियर रहेगा, सारी डिटेल्स आपको वहां पे डिटेल नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा आपको मिल जाएंगे। सारी चीजों को एक बार आप क्लियरली रीड करके देन आफ्टर आप अप्लाई कीजिएगा। ओके, तो गाइज ये था आपका NIT Bhopal का Non-Teaching Staff का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन का अपडेट। बहुत जल्द हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.